Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में मैं probability के क्वेश्चन लेकर के आया हूं, ठीक है, जो क्वेश्चन टेट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और यूपी पुलिस में भी आने की संभावना है, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। और टेट में तो ये क्वेश्चन 100% आते हैं, जो बच्चे टेट की तैयारी कर रहे हैं 100% क्वेश्चन आते हैं टेट में, ये 100%, ठीक है। लेकिन जरूरी नहीं है जो क्वेश्चन टेट में आएगा वो किसी दूसरे एग्जाम में नहीं आ सकता, ऐसा कोई जरूरी बात नहीं है। कोई सा भी क्वेश्चन एग्जामिनर को अच्छा लगता है तो वो किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रखना इस बात को। और बहुत सारे बच्चे मैक्सिमम मुझे मालूम है यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं और हम यूपी पुलिस के लिए क्लास रेगुलर लेकर के आ रहे हैं, यूपी पुलिस के लिए रेगुलर क्लास लेकर के आ रहे हैं, तो आप रेगुलर हमारे वीडियो को वॉच करिए जिससे कि आपके एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से हो पाए। अब प्रश्न क्या कह रहा है, एक स्थान पर उपस्थित 10 व्यक्ति आपस में हाथ मिलाते हैं, वे कितनी बार हाथ मिलाएंगे? इसके लिए एक फॉर्मूला होता है n into N minus one divided by two, ठीक है। अब इसमें दो तरीके के क्वेश्चन होते हैं, एक तो होता है हाथ मिलाने वाला और एक होता है उपहार देने वाला, ठीक है, याद रखना, हाथ मिलाने वाला, उपहार देने वाला। तो ये जो फॉर्मूला है ये हाथ मिलाने के लिए है, ठीक है। अगर उपहार वाला क्वेश्चन आ जाए तो उसके लिए रहता है n into N minus one, हाथ मिलाने वाला नहीं है ये, ये उपहार वाला है दोस्तों, ये उपहार वाला फॉर्मूला है। यानी कि हाथ मिलाने वाले में 2 से डिवाइड कर देते हैं और उपहार वाले में 2 से डिवाइड नहीं करते। अब इस फॉर्मूले में वैल्यू रख दो, आंसर आ गया, ठीक है। एन की वैल्यू कितनी है, 10, तो एन की जगह मैं 10 रख दूंगा, ठीक है, इनटू एन की वैल्यू 10 है, 10 में से माइनस होगा 1, एन की वैल्यू 10 है, 10 में से माइनस होगा 1, डिवाइडेड बाई 2 है। चलो 10 इंटू 10 में से माइनस कर दूंगा 1 तो कितना बचेगा 9, डिवाइड में 2, 2 से कटा लो 5 बार में, 5 निम 45, कितना आंसर आ गया आपका 45। प्रश्न का सही जवाब है 45। तो मैंने आपको दोनों बातें बता दी, अगर हाथ मिलाने के लिए पूछ रहा तो ये फॉर्मूला और उपहार वाला पूछ रहा तो ये फॉर्मूला, मतलब सेम फॉर्मूला है। हाथ मिलाने वाले में 2 से डिवाइड करते हैं, उपहार वाले में 2 से डिवाइड नहीं करते, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, एक पार्टी में उपस्थित 15 लोग आपस में हाथ मिलाते हैं तो बताओ वे कितनी बार हाथ मिलाएंगे। चलिए हाथ मिलाने का फॉर्मूला तो बताइए आपको, n into N minus one divided by two. N की वैल्यू कितनी है, 15 है, इंटू एन की वैल्यू 15, 15 में से माइनस कर दे 1 तो 14, डिवाइड में 2 है, 2 से कटा दो 14 को 7 बार में, 15 का मल्टीप्लाई 7 से कर दो 105 हो जाएगा। 15 सत्ते कितना होता है 145, 105। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। हम जो trick आपको बताते हैं वो trick हम बताते हैं कि 10 सेकंड या 15 सेकंड या 20 सेकंड, इतने में ही आंसर आ जाए बस। वो trick हमारी कोशिश यही रहती है कि आप जब एग्जाम में सॉल्व करें 10 सेकंड, 15 सेकंड, ज्यादा से ज्यादा 20 सेकंड लगे आपको सवाल सॉल्व करने में। चलिए अब देखेंगे हम अगला सवाल। अगला सवाल है, एक स्थान पर उपस्थित सभी व्यक्तियों ने आपस में हाथ मिलाया, इस प्रकार कुल 55 बार हाथ मिलाया गया। व्यक्तियों की संख्या बताओ कितनी है, कितने व्यक्तियों ने हाथ मिलाया है कि 55 बार हाथ मिल गया। फॉर्मूला तो आपको पता ही है, n into N minus one divided by two. ठीक है, हम इतने से सॉल्व कर देते हैं और हमें यह पता चल जाता है कि कितनी बार हाथ मिलाया गया। तो हमें इसकी वैल्यू दी गई है 55 बार हाथ मिलाया गया, इसकी वैल्यू तो हमें दे दी गई है 55 बार हाथ मिलाया गया, दी गई है कि नहीं। चलो 55 बार हाथ मिलाया गया, इसकी वैल्यू हमारे पास पता है। अब इसको हम सॉल्व कैसे करें, क्योंकि हमसे तो यह पूछा ना कि व्यक्तियों की संख्या कितनी है, हमसे तो केवल यह पूछा गया कि व्यक्तियों की संख्या कितनी है। अब देखो सॉल्व करने के लिए सवाल को मैं आपको बता दूं, 55 बार हाथ मिलाया गया ना, इसका आप दो गुना कर लीजिए। जब आप इसका दो गुना कर देंगे तो 110 हो जाएगा। ठीक है, 110। अब देखना 110 हो गया ना, इसको आप क्या लिख सकते हैं, इसके फैक्टर जब करेंगे तो 10 मल्टीप्लाई 11 110 हो जाएगा। हमेशा याद रखना इस तरीके के सवाल में क्या करना है कि आपने जब 2 से मल्टीप्लाई कर लिया 110 हो गया और इसके फैक्टर 10 मल्टीप्लाई 11 हो गए, इसके फैक्टर क्या हो गए 10 मल्टीप्लाई 11, यानी कि n की वैल्यू आपकी 10 होगी। इस फॉर्मूले में आप लगा के देख लो, n अगर मैं 10 ले लेता हूं इंटू n मैंने 10 ले लिया, 10 में से 1 माइनस कर दूंगा 9, ठीक है, 10 में से 1 माइनस कर दूंगा 9, डिवाइड में 2, 2 से कटा दिया मैंने 10 को 5 बार में, पांच नहीं 45, आंसर 45 आया और आना कितना चाहिए 55। इसका मतलब n की वैल्यू हमारी 10 नहीं है, 10 नहीं है तो 11 होगी। ठीक है, चलो n की जगह मैं क्या ले लेता हूं 11 इंटू n की वैल्यू 11, 11 में से माइनस कर दूंगा 1 तो 10 बचेगा, डिवाइडेड बाई 2, 2 से कटा दूंगा 10 को 5 बार में, 11 का मल्टीप्लाई 5 से कर दो तो कितना हो जाएगा 55। तो हमारा कितनी बार हाथ मिलाया गया था 55 बार, और निकल के भी आ गया 55 बार। इसका मतलब n की वैल्यू हमारी 11 है, तो कितने व्यक्ति हो गए 11 व्यक्ति हैं, यानी कि आंसर आपका क्या हो जाएगा 11। प्रश्न का सही जवाब आपको मिल गया। चलिए आप देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, 8 तथा 11 व्यक्ति के दो ग्रुप एक स्थान पर मिलते हैं तथा वे सभी एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, कुल कितनी बार हाथ मिलाएंगे। देखिए प्रश्न में आपको करना क्या है, यहां पे दो ग्रुप हैं, एक 8 व्यक्तियों का ग्रुप है, एक 11 व्यक्तियों का ग्रुप है। एक ग्रुप ये हो गया और एक ग्रुप ये हो गया। जब दो ग्रुप रहे तो क्या करना है, दोनों का बस गुना कर दो आपस में, दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा ग्यारह अट्ठे अठासी, यानी कि 88 बार हाथ मिलाया जाएगा। ये आपका आंसर हो गया। अब जरूरी नहीं है कि प्रश्न में दो ही ग्रुप आ जाए, हो सकता है 3 ग्रुप दे दिए, 4 ग्रुप दे दिए, तो कैसे करेंगे भाई।
जब दो ग्रुप रहेंगे तो दोनों ग्रुप का आपस में मल्टीप्लाई कर देना है, और जब तीन ग्रुप आ जाए या चार ग्रुप आ जाए उसे कैसे करना है वो भी सीख लीजिए। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, छह, आठ तथा दस व्यक्ति के तीन ग्रुप एक स्थान पर मिलते हैं। देखिए, एक ग्रुप छह व्यक्ति का है, दूसरा ग्रुप आठ व्यक्ति का है और तीसरा ग्रुप दस व्यक्ति का। इस बार तीन ग्रुप हैं, एक स्थान पर मिलते हैं तथा सभी ये आपस में हाथ मिलाते हैं। सभी ने हाथ मिलाया आपस में, तीनों ग्रुप ने, यानी कि ये छह व्यक्ति का जो ग्रुप है इसने इस ग्रुप से भी हाथ मिलाया और इसने इस ग्रुप से भी हाथ मिलाया, ठीक है, यानी कि इन दोनों के हाथ मिल गए दोनों ग्रुपों के, और ये वाले और ये वाले ग्रुप के भी हाथ मिल गए, ठीक है। अब ये वाला ग्रुप इससे तो हाथ मिला चुका है और ये वाला ग्रुप इससे और हाथ मिलाएगा, मिलाएगा कि नहीं मिलाएगा भाई? देखो इन दोनों ग्रुप के हाथ मिल गए और इन दोनों ग्रुप के भी मिल गए। अब ये वाला जो ग्रुप है दस व्यक्ति वाला, इससे मिल गए इसके हाथ, अब इसके इससे भी मिलेंगे, यानी कि तीनों ग्रुप के हाथ मिल गए आपस में। चलो तीनों ग्रुप के हाथ मिल गए, यानी कि इस व्यक्ति के इस ग्रुप के हाथ इससे मिले, छह का गुना आठ से करो कितना हो जाएगा, छह अट्ठे अड़तालीस। इसके फिर इससे मिले हैं, यानी कि छह का गुना दस से करो, छह धाम में साठ। फिर इसके इससे मिलेंगे, यानी कि आठ का गुना दस से करो अस्सी। सभी को जोड़ लेना है, सभी को जोड़ेंगे तो ये आठ आ जाएगा, छह चार दस आठ अट्ठारह, यानी कि एक सौ अट्ठासी। आपके सवाल का सही जवाब क्या है? एक सौ अट्ठासी बार हाथ मिलेंगे। ये प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न, एक कॉलेज की पार्टी में तीस छात्र इकट्ठा हुए तथा पार्टी समाप्त होने के पश्चात एक दूसरे को उपहार स्वरूप एक एक पेन दिया, कुल कितने पेन का आदान प्रदान हुआ? अब देखिए, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इसमें हाथ मिलाने के साथ साथ उपहार वाले प्रश्न भी पूछे जाते हैं और ये उपहार वाला ही प्रश्न है। और इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया था n into N minus one, यही तो बताया था, इसमें दो से डिवाइड नहीं करना। अब n की वैल्यू आपके पास कितनी है? n की वैल्यू आपके पास तीस, तो आप तीस ले लेंगे, इंटू एन की वैल्यू तीस है, तीस में से कर दो एक माइनस तो उनतीस बचेगा, दोनों का बस मल्टीप्लाई ही तो होना है, जीरो आ जाएगा लास्ट में। तीन निम सत्ताईस का सात, कैरी का दो, तीन दुने का छह, कैरी का दो जोड़ेंगे आठ, बस आठ सौ सत्तर पेन का आदान प्रदान होगा भाई। कितना पेन का आदान प्रदान होगा? आठ सौ सत्तर पेन का आदान प्रदान होगा। यह आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आप देखेंगे अगला सवाल।
अगला सवाल है, एक स्थान पर उपस्थित सभी व्यक्ति एक दूसरे को एक एक गुलाब देते हैं, इस प्रकार कुल एक सौ छप्पन गुलाब बांटे जाते हैं, व्यक्तियों की संख्या बताइए। सबसे अच्छा सवाल, क्या आप यहां पे व्यक्तियों की संख्या बता पाएंगे? अगर मैं आपको होमवर्क के लिए दे दूं ये सवाल तो फॉर्मूला आपको पता है n into N minus one होता है उपहार वाले में, ठीक है। और उपहार में क्या क्या दिया जा रहा है? एक एक गुलाब दिया जा रहा है, यही तो सवाल है। उपहार माने क्या क्या दिया रहा है? एक एक गुलाब, यानी कि इससे हम क्या करते हैं, उपहार का मान निकाल लेते हैं कितने उपहार हैं, और उपहार का मान हमको पहले से ही दिया गया है एक सौ छप्पन। उपहार का मान हमको पहले से ही दिया गया है एक सौ छप्पन, यानी कि एक सौ छप्पन के मैं क्या कर लूं, फैक्टर कर लूं। फैक्टर क्या हो जाएगा, बारह गुना तेरह, बारह का मल्टीप्लाई अगर मैं तेरह से कर देता हूं तो एक सौ छप्पन हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? तो इसका मतलब क्या है, एन की वैल्यू या तो बारह होगी या फिर एन की वैल्यू तेरह होगी। तो एन की वैल्यू हम क्या करेंगे, तेरह ले लेंगे पहले, यानी कि एन की जगह मैं तेरह ले लेता हूं, एन की वैल्यू तेरह, तेरह में से माइनस कर दूंगा एक तो बारह, ठीक है बारह, और दोनों का मल्टीप्लाई करूंगा तो एक सौ छप्पन हो रहा है कि नहीं हो रहा, एक सौ छप्पन हो गया। तो आपसे पूछा क्या था कि व्यक्तियों की संख्या बता दीजिए, तो व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी, तेरह, ठीक है, व्यक्तियों की संख्या क्या हो जाएगी, तेरह हो जाएगी, यानी कि तेरह आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। दोस्तों बिना शेयर करे और बिना लाइक करे आपको नहीं जाना है, वीडियो को शेयर और लाइक जरूर करें, और इसी तरीके के एग्जाम की आपको तैयारी करनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।